वीकेंड पर एक ही बिल्डिंग में काम करने वाले कोवरकर्स एक लिफ्ट में फस जाते हैं अब इन्हें बचाने वाला दो तीन दीन तक कोई भी आने ने वाला था काहनी में ट्विस्ट तब आता है जब इनके फसने की पीछे भी एक राज दफन था हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको डाउन ये एक होलिवड की थ्रिलर मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इसमें बहुत अच्छे ट्विस्ट आते हैं और एंडिंग में बहुत अच्छी है तो अंतक इस वीडियो को जरू देखिएगा अगर आप कोई वीडियो अच्छे लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजे अब बीना किसी दरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारी में ग्यारेक्टर जैनिफर को ओफिस में काम करता हो देखते हैं आज बहुत ही लेट हो चुका था उसके साथ ओफिस में कोई भी नहीं था पर फिर भी हो काम कर रही थी थोड़े दिनों पहले उसके फियांसी के साथ उसका जगड़ा हो गया था इस वाज़े से उनों ने ब्रेक अप कर लिया था पर विकेंड पर जाकर वो उसे सप्राइस करने वाली थी इसके बारे में वो एक इमेल लिखती है पर इसे सेंड नहीं करती है क्योंकि ये एक सप्राइस था नेकसीन में हम हमारा और एक मैन क्यारेक्टर देखते है जिसका नाम है गाय ये भी यहाँ से निकलने के लिए रेडी हो रहा था ये दोनों अलग-अलग फ्लोर उबर एक ही लिफ्ट में चड़े गाय जेनिफर से मिलते उसे कमफटेवल फिल कराने के लिए जोक स्वगरा करना स्टार्ट कर देता है लिफ्ट में ड्रॉइंग बनी थी गाय ने जेनिफर को ड्रॉइंग दिखाए तब ही अचानक से लिफ्ट बन हो जाती है लिफ्ट में इलेक्ट्रिसिटी थी पर फिर भी कोई भी बटन काम नहीं कर रहा था इन्होंने अलाम वेकरा दभाने की कोशिश की पर कुछ भी वक नहीं कर रहा था लिफ्ट में जेनिफर ने कैमेरे को नोटीस किया कैमेरे में वे वेकरा करते हैं पर दूसरी साइट पर कोई भी नहीं था ये फोन करकर किसी के हल मांग सकते थे पर रेंज भी नहीं आ रही थी अब इस लिफ्ट में ये पाच दिनों के लिए ट्रैप्ट है फ्राइडे, सैटरेडे, संडे और दो दिन की छुट्टी थी गाय ने जेनिफर को कहा कि मैंने अभी-अभी इस बिल्ली में जॉब जॉइन किया है उसे इस लिफ्ट के बार में जादा कुछ भी पता नहीं है जेनिफर ने कहा कि कभी-कभी ये लिफ्ट आवाज करती थी शायद इसी वज़े से स्टग हो गई है गाय को अचानक से आईडाया कि लिफ्ट के उपर से ये एक्जिट हो सकते है हर लिफ्ट में एक्जिट होने के लिए कुछ ना कुछ तो हता है उसने खुद खोलने की कोशिश की पर उसकी इतनी हाइट नहीं थी फिर वो छुक कर जेनिफर को उपर की सिलिंग चेक करने के लिए कहता है जेनिफर के चेक करने के बाद भी ओपन नहीं हो रहा था इन्होंने बहुत ट्राय किया पर कुछ भी नहीं हुआ एक घंडा बीथ गया और जेनिफर रेयलाइस करती है कि अब उसकी फ्लाइट उसने मिस कर दिया वो गुसा होगे और सारी चीज़ों को गालिया देने लगके उसे ब्यास लगी थी तो गाया ने उसे अपनी बॉटल दिये जेनिफर उसका पानी पेने से मना कर दिया पर गाया ने कहा हमारे पास एक तो एक पानी है दूसरी वाइन की बॉटल अब तुम डिसाइड करो वो मजाग में कहता है वाइन की बॉटल ओपन करने के लिए मेरे पास ओपनर भी है जेनिफर ने भी अपनी पर से निकाल कर उसे एक ओपनर दिखाया इस पहरे दोनों बहुत अस्त है उसने विरबानी पी लिया था वो गाये को एक चॉकलेट डे दिया उसने कहा अब हमें सारी चीज़ एकदम तोल माप कर यूज़ करनी चाहिए हम यहाँ बर शायद पास दिनों के लिए फसे रह सकते है अब इसके बाद और चार घंड़े बीत गए थे उसे पी करना था पर गाये के सामने इस तरीके से टॉलेट करना है उसे अजीब लगता है गाये ने फिर उसे एक बोटल दी कहा कि एक नैचरल चीज है इसमें कोई भी शरम करने की ज़रूरत नहीं है उसे मूडने के लिए गएती है और फिर टॉलेट कर लेती है उसने अब रियालिटी को एकसेप्ट कर लिया था कि अब यहाँ फसे रहेंगे लिफ में जो ड्रॉइंग बनी थी उसी ड्रॉइंग को कम्प्रीट कर लेती है जनिफर गाये से बुछती है क्या तुमारी कोई भी गर्फेंड वेगराने है जो तुम अगर घर पर न आओ तो पुलिस को कॉल करकर तुमारे बारे में पता करेगी मैट कहता है कि ऐसा कोई भी नहीं है जनिफर ने भी अपने फियांसे के बारे में उसे कहा उसे सप्राइज देने वाली थी तो फियान से को भी उसके आने के बारे में कुछ भी पता नहीं था ये दोनों रियलाइस करते हैं कि वो कितने सेम है गाय ने फिर वाइन की बॉटल खोल ली टाइम पास करने के लिए दोनों एक दूसरे की ड्राइंग बनाने लगते है गाय ने जैनिफर की बहुत ही अच्छे से ड्राइंग बनाई थी पर जैनिफर उसके एक फणी से ड्राइंग बनाती है जैनिफर को इसके लिए बुरा लगा और हो गहती है तुमने मेरी जो पिक्चर बनाई इसे में मेरी प्रोफाइल पिक्चर रहूंगी बाते करते करते खाने पर डिस्कस करने लग गये तोने भुगे थे तो जनिफर ने कहा कि सब्जेक्ट हम चेंज करते है अलग-अलग टॉपिक पर डिस्कस करते हुआ एक दुसरे के पार्टनर के साथ क्रेजी स्टोरिय पताने लग जाते है जेनिफर गहती है कि एक बार में मेरे बॉइफ्रेंड के साथ लाइबररी में इंटिमेट हुई थी मैट पहले तो बहुत ही शर्मा रहा था पर बाद में हो गहता है कि मेरी एक कोवर कर दी हम एक बार ड्राइव पर गए थे वही पर इंटिमेट हुए थे ये सब बताते हुए उसे जेनिफर के लिए फिलिंग्स आगे जेनिफर को भी इससे कोई भी प्रॉलम नहीं था फिरे दोनों यही पर इंटिमेट हो जाते हैं इंटिमेट होने के बाद गाई ने जेनिफर से का यह तुम्हारे प्यार में पढ़ सकता हूँ यह पाद जेनिफर को बहुत ही अजीब लगी वो उससे गहती कि हमारे बीच में जो भी हुआ इसके बारे में हम भूल जाएंगे वो अपने फियानसे से बहुत प्यार करती थी उसके बास वापस जाना चाहती थी गाई को इस बात में बहुत हर्ट कर दिया वो कहता है मुझे लगा था कि हम दोनों में एक कनीशन है क्या तुमें कुछ भी फील नहीं हुआ जेनिफर ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो उसके फियानसे के साथ बहुत सालों से थी तो उनमें एक अंडरस्टैंडिंग थी जेनिफर की ये सब बाते सुनकर एक बंड लिफ्ट में होने की बावचूत एक दूसरे से बहुत ही दूर है ये सारा गाय महसूस करता है उसके आग में असो आ गए थे जेनिफर उसे कहती है हम एक दूसरे को सही तरीके से जानते भी नहीं अचानक से गाय का बिहेवियर चेंज हो गया वो अपने मोबाइल में उसे CCTV फूटेज दिखाता है कहता है कि मैं रोज तुम्हें देखता हो तुम जब काम पर आती हो काम से जाती हो हर रोज में तुम्हें ही देखता रहता हो वो Actually में इसी building में security guard है उसने पहले Jennifer को जोट कहा था कि इसी building में अकान्टेंट है उसने convince किया कि सब कुछ मैंने प्लान किया था वो Jennifer के साथ एक दूसरे को जÁनने के लिए चांस चाता था वो चाता था कि Jennifer उसे पहजाने इसी वज़े से उसने सब कुछ किया था वो अपने बॉकिट से चावी निकालता है और ये लिफ स्टार्ट हो जाती है जेनिफर उस पर गुसा हो गई कहती है कि अब मैं पुलिस को कॉल करूंगे तुमने जो भी किया इसके लिए तुम्हें भुगदना पड़ेगा इस सुनने के बाद गाये ने लिफ बन कर दिया जेनिफर डर कर फिर से लिफ को स्टार्ट करने की कोशिश करती है पर गाये ने उसे पकड़ लिया जेनिफर स्टरगल करते हु लिफ्ट की की को मार देती है और इस वज़े से तूट गई थी अब ये एक्ट्वल में इस लिफ्ट में फस्स गए थै जेनिफर गुसा होकर अपने शू से गाय को अनकॉंसियस कर देती है उसे चेक करने के लिए आई पर गाय कॉंशियस था उसे भी मार कर बेहोश कर देता है जनिफर के होश में आने के बाद गाय उसे कहता है एक बहुत ही अच्छा प्लान था यहाँ लिफ में हमारे बीच में कोई भी डिस्ट्रैक्शन नहीं था तो हमें एक दूसरे को जान पाए प्रैक्टिकली हमारी पूरी रिलेशन्शिप इस लिफ में हो गए हम एक दूसरे से मिले एक दूसरे को जाना और ब्रेक अप भी हो गया जनिफर अब भी बहुत गुस्सा थी उसने अपने फियांसे के लिए जो गिफ लाय था कि गाए ने चेक किया इसमें एक अच्छा-चा शर्ट है जो गाए पहन लेता है गाए के बास भी एक गिफ्ट है जिसमें सीगार, लाइटर और एक कटर है गुस्से में गाए ने लिफ्ट का एक लाइट तोड़ दिया फिर उसे आइडिया आता है कि याँ लाइट बदलने के लिए कुछ ना कुछ तो वे होगा उसके पास के पॉटल से उसने छट पर मार कर उसे खोल लिया वो जैनिफर से कहता है कि तुम मुझे सपोर्ट दो मैं उपर जा कर इस लिफ्ट को खोल दूँगा जैनिफर उस पर बिलियू नहीं कर दी कहती है कि मैं उपर जाती हूँ मेरा वेट कम है और मैं जल्दी से तुम्हें उपन कर दूँगी गाय को उस पर शक आने लग गया था पर उसे जो बात सुननी थी यही जैनिफर ने कही वो गय थी कि हमने एक साथ इतना सारा टाइम स्पेंट किया मैं तुम्हें धोका क्यों दूँगी गाय भी फिर उसे हेल्प करने के लिए मान जाता है और जैनिफर उपर आके उपर आने के बाद जैनिफर ने उसे धोका दे दिया मैट बहुत डिस्टब हो जाता है वो कुछ भी करकर उपर आने की कोशिश करता है उसने अपने कपड़े निकाले उससे एक रसी बना कर उपर आ जाता है जैनिफर ज़रा ज़्यादा उपर जली गई थी वो डोर को पकड़ने वाली थी तब ही नीचे से गाय आया और उसे पकड़ कर फिर से लिफ्ट में लेकर आता है ये दोनों इससे इंजोर हो गए थे गाय अनकॉंशेस हो गया और जैनिफर होश में आ गई लिफ्ट तैस नहीं थी तो उसने यहाँ पर फायर अलाम को नोटिस किया गाय के गिफ्ट में से उसने लाइटर निकाल कर थोड़ी सी आग बनाने की कुशिश की गाय को होशाने के बाद हो गयता है ये सब वर्क नहीं करेगा हमें बचाने के लिए कोई भी आने नहीं वाला जैनिफर जल्दी से उसे मार कर उसके हाथ पैर बान देती है वो गहती कि हम यहाँ से जल्से निकल जाएंगे पर तुम्हें सब कुछ अभी के अभी कनफेस करना पड़ेगा वो बाद में कोट में जुटी सावित नहीं हो सकती तो मैटकोस ने का तुम सब कुछ अब कनफेस कर दो अगर गाय ने ऐसा नहीं किया तो जेनिफर उसे बहुत ही बुरी तरीके से हर्ट करने वाली थी गाय फिर सारी चीज़े कनफेस कर देता है जेनिफर फाइनल उसे पुछती है तुमने यह सब किया क्यों गाय कहता है कि मैं हर रोज तुम्हें देखता था तुम बहुत ही ब्यूटिफूल थी पर मैं एक सिकुरिटी गार्ड हो इस वज़े से मैं कभी भी तुम्हें अप्रोज नहीं कर पाता मैं हमेजा से सिकुरिटी गार्ड नहीं था मैं एक्चुल मैं एक अकाउंटन था और बहुत सारे पैसे कमाता था जो स्टोरी मैंने तुम्हें बताई थी कि कार में मेरी कोवर कर के साथ मैं इंटिमेट हो रहा था तब ही उसका एक्सिडन्ट हो गया उस पर चार्ज़ेस लगे पर गाय के पास बहुत सारे पैसे थे तो सिक्स मन्स में वो बहार आ गया पर बहार आने के बाद उसे कोई भी काम ने मिलता था स्लोली स्लोली उसके फाइनाशल सिचुएशन खराब हो गे और उसे सिक्रिटी गार्ड का काम करना पड़ा वो जैनिफर से कहता है कि मैं फिर से मेरी ओल लाइफ को महसूस करना चाहता था इसी वज़े से उसने सब कुछ प्लान किया निकसिन में हम देखते हैं कि मैट के साथ काम करने वाला सिक्रिटी गार्ड ये अपनी गर्ल्फरेंड को छट दिखाने के लिए यहाँ पर लेकर आता है उसने तो छुट्टी ली थी वो वापस आने नहीं वाला था पर गर्ल्फरेंड को यहाँ लेकर आया वो रोडिस करता है कि गाय आसपास कही भी नहीं है उसने कैमेरे में जैनिफर और गाय को लिफ में देखा वो जल्दी से उनकी हेल्प करने के लिए पहुश गया फ्रेन आया और लिफ को ओपन करने की कोशिश करता है पर यह सिर्फ थोड़ी सी ओपन हो रही थी वो अपनी कीज लेने के लिए वापस जाता है तभी गाय जैनिफर पर हमला करकर उसे बेहुश कर देता है वो वापस आया और अपनी की उसने मैट को दे दी गाय कहता है कि उपर आओ मुझे हेल्प की जरूरत है वो आधा ही अंदर आया था तभी गाय ने लिफ को चालू करकर उसे मार डाला वो लिफ में उसकी बॉड़ी रख देता है जैनिफर को ले जाकर अपनी गाड़ी की ट्रंग में डाल दिया नीचे आकर उसने शावर लिया, कपड़े पहने लॉबी में आकर अपने फ्रेंड की गल्फरेंड को उसने नोटिस किया वो इसके बॉड़ी फ्रेंड के बारे में उसे पुछती है तो गाय ने कहा कि वो तो चला गया गल्फरेंड ज़रा सस्पिशेस होकर यहाँ से जा रही थी तो मैट उस पर भी हमला करकर उसे मार ढालता है अब इसके बाद अपनी गाड़ी में जेनिफर को एक सुमसान रस्ती पर वो ली कर गया वो थ्रेश कैन में पेट्रोल वेगरा डाल कर जेनिफर की बॉड़ी को जला देने वाला था वो जब ड्रंग खोलता है तो जेनिफर जिन्दा थी उस पर वो हमला कर देती है जल्दी से गाड़ी में बैट गई और आगे चलीगी उसने पीछे देखा तो गाए अभी जिन्दा था वो बहुत जादा गुसा हो जाती है रिवर्स में जोर से गाड़ी लेकर गाए को उसने मार डाला गाए को इडिस बिन में डालकर पेट्रोल छिड़क कर मार डाल दिया